इस वीडियो के अंदर हमें एक बहुत ही छोड़े टॉपिक को समझाएंगे लिए एक इंपर्टेंट टॉपिक है जो कि टॉट के अंदर आता है इस टॉपिक के अदर हम बात करेंगे एक्स्टिंशन आफ लैबिलिटी इन टॉट या फिन आप बोल सकते हैं डिस्चार्ज ओफ लैबिलिटी इन टॉट कि कब किस सिचुएशन के अंदर या किन चीजों से जो आपकी लैबिलिटी होती है मतलब जो टॉट कीजर होता है उसकी जो लैबिलिटी होती है जो रॉंगडूर होता है उसकी जो liability होती है वो खतम हो जाती है अब उसके लिए उसको compensation पे करने की ज़रूरत नहीं है मतलब अब वो wrongdoer नहीं रहेगा अब उसकी liability खतम तो हमें 6 situations ऐसी दी गई हैं जिस जिसके अंदर जो wrongdoer होता है उसकी liability जो होती है वो खतम हो जाती है और इससे पहले के जो topics हैं जैसे कि अगर आपको introduction देखना हो या फिर अगर आपको strict liability, absolute liability देखनी हो या फिर इससे related कोई भी topics देखनी हो तो आपको channel के उपर, मतलब मेरे channel के उपर thought नाम से clear list मिल जाएगे उसके अंदर आपको इससे related जितने भी topics हैं जितने भी topics हैं, जितने भी इससे पहले के topics हैं सारे उसके अंदर आपको मिले रहेंगे तो उसको आप देख सकते हैं, thought को पुई तरीके से cover कर सकते हैं अब हम आते हैं इन छे reasons के उपर, जिसकी बज़े से जो liability होती है वो खतम हो जाती है सबसे पहला reason हमारे पास आता है death of party का death of party अब देखे, word मैं ने use किया party यहाँ पर यह नहीं बताए कौन सी party जिसके साथ गलत हुआ या जिसने गलत किया तो party मतलब कि हम दोनों को ही include गर दे हैं जिस व्यक्ति के साथ गलत हुआ वो भी और जिसने गलत किया होगी अगर दोनों में से दोनों में से किसी की भी death हो जाती है तो वहाँ पर tort के अंदर liability खतम हो जाती है अब दूसरा व्यक्ति libel नहीं रहता मैं जिसने wrong किया उसकी death हो गई तब उसको कुछ कुछ claim नहीं मिलेगा जिसके साथ गलत हुआ था जिसके साथ गलत हुआ था तो अब जिसने गलत किया था उसको कुछ claim करने की जुरूर नहीं है तो दोनों ही case के अंदर चाहे दोनों में से किसी भी party की death हो जो liability होती है tort के अंदर वो खतम हो जाती है ये जो point है ये maxim के उपर right of action की अगर death हो जाती है तो फिर जो right of action होता है वो खतम हो जाता है अब आप action नहीं ले सकते आपके बाद से वो right चला जाता है लेकिन ये जो maxim है वो सिरफ किसके ओपर applicable होती है personal tort के ओपर applicable होती है मतलब कि tort दो तरीके से होते है या तो परसनल नुकसान होता है आपके होता है वे होता है property के against तो ये जो maxim है ये सिरफ v turboy liability खतम करती है जो कि personal tort होती है जहां पर personal नुकसान होती है प्रापर्टी को कोई नुकसान नहीं होता होता है ये सिरफ personal tort लिए applicable है पर्सनल टॉट के लिए अप्ली केबल है, प्रोप्राइट्री टॉट के लिए अप्ली केबल नहीं है, अब पर्सनल टॉट के एक्जाम्पल जैसे कि, किसी विप्ति का डिफिर्मेशन होता है, उसमें को प्रोपर्टी को हाम होता है, तो इसमें किसी पर्सन को हाम नहीं होता मतलब किसी के पर्सन की प्रॉपर्टी को हाम ही होता है ये सिरफ पर्सनल हाम होता है लेकिन जो प्रॉप्राइटरी ट्रॉट होता है प्रॉप्राइटरी ट्रॉट के अंदर क्या होता है अन्जस्ट एंरिच्मेंट ऑफ टॉट फीजर प्रॉपर्टी की, मतलब कि जो enrichment नहीं होनी चीज़ थी, जो फैदा नहीं होना चीज़ था, गल्ट करने वाले की प्रॉपर्टी को वो फैदा उसको होता है जैसे कि fraud के case में, nuisance के case में, trespass के case में, मतलब कि उसको किसी तरीकी से पैदा हो रहा है, प्रोपराइट्री पैदा हो रहा है, कुछ प्रॉपर्टी के अंदर पैदा हो रहा है, या फिर जिसके साथ कलतु है उसकी प्रॉपर्टी को कोई नुकसान हो रहा है उसके अंदर, विसे ड्रस पास के अंदर कोई नुकसान होगा, न्यूसस में कोई नुक यहां पर देथ से लाइब़िटी खतम नहीं होतीu है यहां पर इस्से लेगल से holder होते है लेकिन पररा उता है वहां पर ब्राइबलिटीm खद हो जाती है, हमारा फस्सरीज को टit लिए कर्टनरा में दुआई है उसके पास तो चाहिए लेडी does क्या क्या उस है उस्के दोर का सकता दुबारास क्या क्या किए लएकर रिपरेट चाहिए लेडेडी को berries कि कर्वाले कर दिया तो भाहाद में दुबारा से लिए उसको नहीं भूल सकता है एक वक पे नहीं हो सकता है, तो यह हमारा second option आजाता है waiver का, तो पहले हमारी liability किससे खतम हुई, death of party से, लेगिन कौन सी सिरफ personal liability, दूसरी आगी है waiver से कि उसने खुदी elect कर लिया किसी दूसरी चीज़ को, तीसरी आगी है accord and satisfaction, accord का मतलब क्या होता है, agreement करना, आपने जिस party के साथ गलत किया, उसके आपने agreement कर लिया, और satisfaction कैसे किया, आपने उससे बुले कि मुझे जितना इसके अंदर नुकसान हुआ है, उसके बदले मुझे इसका consideration कुछ पैसा वेगारा जो है वो pay कर दो, तो बहाँ पे फिर आप उसके आपने इसके अंदर की तू ने मेरे साथ गलत भी किया, मैंने उसके लिए तरह से पैसे भी ले लिए और आप मैं तेरे आपर स्यू भी कर रहा हूँ, तो वो चीज नहीं हो सकती, लेकिन यहाँ पे वी जो तुम्हें पार्टी होती है, जिसने गलत किया, जिसके साथ गलत ह हुआ, अपने वीज में इस तरीके का अग्रिमेंट कर सकती है, कि मैं तरसे अभी consideration ले रहा हूँ, जिसने मेरे साथ गलत हुआ, तो मैं यह बोलता हूँ कि मैं तरसे consideration ले रहा हूँ, लेकिन तुम्हें को 10,000 पे दे रहा है मेरे नुक्सान के, लेकिन मानले मैं कोई इससे actual अगर 12,000 का हुआ, तो फिट 2,000 पे तू मुझे और दे, बट इफ कंडिशन वर्स्ट, रिन्यू, तो मतलब कि अगर और कंडिशन वर्स्ट होगी, तो जो मेरा क्लेम करने का राइट है, वो रिन्यू हो जाएगा, मैं तरसे अब इतने पैसे और ले सकता हूँ, मैं इसके और कंडिशन वर्स्ट पर डाल सकता हूँ, इस तरीकी की कंडिशन है, वो हम अपनी अग्रिमेंट में रख सकते हैं, अगर हम यह कंडिशन नहीं रखेंगे, तो फिर मेरे पास राइट नहीं रहेगा, कि मैं उसे ओपर दुबारा से क्लेम कर दूँ, चाहे मुझे फिर हम आते हैं, चौती चीज, चौती होती है, रिलीज, रिलीज मतलब जैसे कि अभी अग्रिमेंट किया, और उससे कुछ पैसे ले लिए, कुछ कंसिबरेशन ले लिए, लेकिन रिलीज से अंदर क्या किया, बिना कंसिबरेशन को उसको छोड़ दिया, तो ने मेरे साथ रिलीज कर दिया, मेरे को नहीं करना दिरोग पर शीग, फिर आते हैं पांच बात जजजमेंट, जजजमेंट मतलब कि आप कोट में गए, आपकी जो भी दोनों के बीश में डिस्प्यूट थी, आप कोट में गए, कोट ने उसके अपर अपना जजजमेंट दे दिया, अब जजजमेंट के अफ़ी गाटा और वो सब चीजजे आपी है, वहीं से निकला ओगा यह प्रिंसिपल है, जो जजजमेंट के है, तो हमारे पस ऑफी पांच रिजन होगाए, पहले होगा पहले होगे है डेथ अपर्स्नेल टाट के अंदर, सेकेंड होगा वेवर, थार्ड हो तो आप ताइम बार्ड हो जायगे की आपको जितने टाइम में issue करना था आपने उतने time में issue नहीं किया अब यह थोड़ना है कि अब लंबे time तक कितने भी 10 साल 15 साल 20 साल पचास सल जाके उसके लिए issue कर लो तो time barred अगर एक चीज हो जाएगी उसके इतना time limit अगर time limit ख़तम हो जाती है तो उसके बाद आप स्के उसके उपर श्यू नहीं कर सकते हैं भाई जितना time तो आपका पर आप नई की अगर इसके नहीं कर सकते हैं तो हमारे पास बेसिकली छे रीजन आगे, पहला रीजन क्या था, डेथा उप पार्टी, दूसरा वेवर, तीसरा, एक्कॉर्डन सदिस्रेक्शन, चौथा रिलीज, फिर जज्ज्मेंट और पाच्छवा, छटा, स्टैश्यू आफ लिमिटेशन के अंदर उसने नहीं सी अगर वीडियो ठीक लगी हो, या अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजेगा, और कमेंट बॉक्स में अगर इनके से कोई भी पॉइंट समझ ना है हो, तो कमेंट कीजेगा, मैं इसनो आंसर ज़रूर दूँगा, इस वीडियो के लिए इतना है